हेलो एवरीवन, आज का हमारा क्वेश्चन है two fifth of Narendra salary is equal to Amit salary and seven ninth of Amit salary is equal to Arun salary if the sum of their salary is 770 rupees, what are the respective salary of Narendra, Amit and Arun. देखिए दोस्तों, इस प्रकार के क्वेश्चन में सबसे पहले आपको ऑप्शन से सॉल्व करना है। अगर ऑप्शन से सॉल्व नहीं होगा तो फिर हम क्या करेंगे, बेसिक से सॉल्व करेंगे। तो देखिए 770 rupees है, तो सबसे पहले हम देखेंगे ऑप्शन में जिसका 770 rupees बनेगा वही हमारा आंसर होगा। तो देखिए इसमें सब, इसमें आप देखेंगे सब ऑप्शन सेम है। ठीक है दोस्तों, देखिए 450, इसमें भी 450 है, 180, 180 और 140, 140 इसमें सब में है। तो हम क्या करेंगे, बेसिक से सॉल्व करेंगे। तो बेसिक में आप देखेंगे two fifth of Narendra salary, तो देखिए two fifth of Narendra salary is equal to Amit salary. ठीक है, तो Narendra कितना हो जाएगा, देखिए यहाँ से जो 5 होगा ये इधर जाएगा और यहाँ से जो ए होगा ये इधर आएगा, तो ये ऊपर जाएगा तो ये 5 और ये नीचे में रहेगा तो ये कितना आ जाएगा दोस्तों, ये कितना आ जाएगा, 2 आ जाएगा। देखिए दोस्तों इसमें एन की जो Narendra है उसकी सैलरी ज़्यादा है तो हमने 5 ले लिया और Amit उसकी सैलरी जो 2 है हमने उसे यहाँ पर ले लिया है, जो रेशो हमारे पास आया है। तो हमारे पास सेकेंड रेशो है seventh ninth of Amit salary. देखिए seventh nine of Amit salary, Amit ले लेते हैं यहाँ पर, एम ले लेते हैं, is equal to Arun salary, A R ले लेते हैं Arun के लिए। तो देखिए Amit अपॉन जब हम Arun करेंगे तो देखिए ये Arun इधर आ चुका है, Amit ऊपर है और ये कितना हो जाएगा, ये 7 इधर चले जाएगा नीचे और ये ऊपर रह जाएगा। तो देखिए Arun के मुकाबले में Amit की क्या है, सैलरी ज़्यादा है। तो देखिए दोस्तों हमारे पास रेशो में आ चुका है Narendra upon Amit five by two, Amit upon Arun nine by seven. तो हम क्या कर देंगे, सब रेशियो को कंबाइन कर देंगे। तो कैसे कंबाइन करेंगे, देखिए Narendra, Amit और ये हमारा Arun. तो हमारे पास Narendra की वैल्यू है ये है हमारे पास 5 है, उसके रिस्पेक्ट में Amit 2 है और फिर Amit यहाँ पर 9 है और फिर Arun यहाँ पर हमारे पास 7 है उसके रिस्पेक्टिव में। अब हम क्या करेंगे, देखिए इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे और इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखिए ये देखिए ये कितना हो जाएगा, नाइन इंटू फाइव ये जो हो जाएगा हमारा forty five, two into nine कितना हो जाएगा, ये हमारा 18 हो जाएगा और टू इंटू सेवन ये कितना हो जाएगा, ये हमारा 14 हो जाएगा। तो हमारे पास रेशो कितना आ चुका है दोस्तों, 45 18 14। तो देखिए दोस्तों इसका अगर हम सम करेंगे तो देखिए कितना होता है, इसका हमारा सम हो रहा है 77। ठीक है दोस्तों 77।
तो देखिए दोस्तों, जब हम इसका सम करेंगे 45, 18 और 14 का अगर हम सम करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, 77 आ जाएगा। पर हमें गिवन कितना है दोस्तों कि इन सबकी सैलरी कितनी है, 770 रुपीज़ है। तो हम क्या कर देंगे, इसमें एक एक ज़ीरो इसमें ऐड कर देंगे, जैसे 45, 180 और ये हमारा 140। तो इस क्वेश्चन का आंसर कितना हो जाएगा दोस्तों, Narendra की सैलरी कितनी है 45, Amit की सैलरी 180 और Arun की सैलरी 140। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर कितना हो जाएगा, देखिए जो हमारा ऑप्शन 1 हो जाएगा यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो इसको इस प्रकार के क्वेश्चन में जो आपको गिवन होता है उसका हमें सबसे पहले रेशो निकालना होता है। रेशो निकालने के बाद फिर रेशो को हमें कंबाइन कर देना होता है। अगर रेशो एक बार कंबाइन हो जाता है फिर हमें उसे इक्वेट कर देना होता है जो हमारे पास गिवन है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।